जो अपने हग का सही इस्तिमाल कर सकता है उसको हग से बन्चित कर दिया यह इलेक्शन कमिशन का बहुत बड़ा फॉल्ट है बच्चे डिग्रियां ले लेके बैठे वे उनके पास रुजगार नहीं है गर में पैसा देते हैं यह इतने ठेके खुलवा रहें दार हो के कोई मतलब है इनके दिमाग में चलता है हिंदू मुसलिम हिंदू मुसलिम यह गलस सोच है सर जी दस मिंट दो पहले बैठेगा फिर पंद्रा मिंट बात चीत करवागा बच्चों से फिर पांच उन पड़ागा पांच उने में क्या समाझ आगा फिर बच्चों को फेल करता है बाई मारेंगे वीजीपी वाले सर मारेंगे सर जुग्यों का आलद आप देख लोगर इनको रिपेर कराना तो इसका भी एक रेट किया गया वालमी की समाज आप सबसे निजले पाईजान पे दिल्ली में खड़ा है मेरे नाम मेंदरे मैं पुरानी चंजाओल से बहुत रहा हूं से मलिटिले के सामने से आप अबाई जया हैं आपको बोट डालने जा रहे है को रिख सा नहीं है कुछ भी नहीं है जी मैंदेगो यह मेरे पास है कुछ नहीं सुविजा निया पर यह ऑप ये पोट लेने वाड़े सारे अची ईया ये जिल्दम्द यह यह आपे विद्धे निदेर को अब आज निदे आपर वर्डेने के ने साव वाजके लिदा निया इन की तोर पर आपका बोट हैं यह मेरे बोट का मेरे घर के चार बोट हैं तीन का लगता है किसको आप लगता कि जो करेगा जेखो जो काम करेगा वह लेता रहा है पिछली भेर भी आसी देजिया दामने दो किसी ने कुछ करा या ना करा वह तो उनकी मर्जी है तो आग वीच का पोड के देंगे जी हमें निपटा किसकी बाण है पात कदम और क्या परिशानी में दाशी होगा आपि क्या समस्ताइब आपने हैं वह दी साल सो डाला है वह तो परची नी आ रही है तो क्या करा जाए पता हो हो है सब कुछ है पैन काट अधर काट सब कुछ ह सब्सक्राइब कर दिया अपना अधार गाट दिया पिछली साल तरह भी नहीं आया सब्सक्राइब कर दिया जो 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 गरीब आदमी जिसका पांस साल में एक बार वक्त आता है जो अपने हका सही इस्तिमाल कर सकता है उसको हक से वंचित कर दिया सरकारी खामिये जी और सरकार किस की और सरकार पर दबाव किसका आप सब जानते हैं सरकार तो जो परसासन हैं और सरकार किसकी और आपको मालू है यह इलक्षन कमिशन का बहुत बड़ा फॉल्ट है और ऐसा इनका इनका चाचा जी के नहीं है हम सुबा आठ बजे से यहां पर घूम रहे हैं कम से कम सैकड़ों लोगों के साथ ऐसा हुए नाम गलत है नाम गलत तो अलग इसू हो गया आपका नाम है पिछले 10 साल से 15 साल से तीम बार वोट कर चुक है लेकिन इस बार आपका नाम है यह तो इलक्षन कमिशन देगा जिसका जवाब ऐसा क्यों हुआ है इंक्वारी नहीं हो यह आम जनता है मतलब यह हर पांस साल बाद यहां तो यहां से जो यह इलाका एने जहां पर आप बात कर रहे हैं यहां गरीब जनता रहती है यह सलम इलाका है यहां के लोग हर बार आस में वोट देते हैं कि हमारे इलाकी के लिए कुछ हो जाएगा लेकिन सब यहां से वोट लेने के बाद कोई मुड कर नहीं लखाता यहां पर कुछ नहीं होता सब लूट जाते हैं सारे वोटर सर्वाल लूटते हैं तो बदलाव चाहते हैं जी इस बार कई पार्टी आ रही है सर जाड़ू भी है जाद पार्टी भी है कांग्रेश भी है कांग्रेश तो खेर इस टॉली बहुत कम दिख रहे हैं तो बदलाव ह काम बता दें कि यह कर दिया जी हमने यहां के लिए दें आगर च्री वाल जी ऐसा करें हम वैल्कम करेंगे उनका और आपकी यहां क्या क्या समस्या है जो सब्सक्राइब करना चाहेंगे अपने पारस्थ को अगर लीटा कि आता है तो देखे हमारे यहां पर गली की समस्या पानी की समस्या रोड की समस्या और सबसे बड़ी समस्या यह है कि यहां जो घर है वो छोटे हैं परिवार बड़े ह होगे लोगों को घरों को ठीक करने की जरूत है उनको रीडवलप करने की जरूत है लेकिन यहां के नाम पर अभी तक लोगों को लूटा गया अगर किसी ने गलती से अपनी दिवार भी छेड़ दी तो कॉर्परेशन वाला उसका इतना बुरा हाल कर देंगे कि वह बिना कॉर है यहां पर यह आज से पहले कभी नहीं था यह पहली बार हुआ है पूरी अगर नया आदमी आएगा बदल के आदमी आएगा तो कम से कम इस प्रेक्शन से यहां इस इलाके के लोगों को रहत मिलेगी क्या नहीं आपका मेरे नाम नहींदर चोधरी मैं चंद्रावल गाउं का परधान हूं यहां पर सर पास साल होगी बीजीपी को मैर कोसलर बने वाए लेकिन उसमें यहां छेत्र के अंदर चोरा सी लैंड मैस खेवर पास चंद्रावल गाउं मजनुक टिला कभी आकर के नही नहीं मोरी हो जा किस तरीके से कोई टूठ बूट सही करायाजाया या पारक सही करा जाया पुछ यह नहीं कराया इसलिए सब लोग खिलाफ है उनके और कोंग्रेस पारटी के टैम में यहां हर तरीके से काम हुए यह सड़के जो बनी वहां जहा हम खड़े हैं यह कोंग्रे मेरे नाम नीतु सिंग है बताई मैम क्या समस्य और क्या आप चाहती है सर हमारे जो टाइम पे शीला दिशी जी जो करके चली गई है न वो 15 साल से हमें कुछ नहीं दिख रहा है जो शीला दिशी जी ने किया वो अभी तक किसी नहीं किया रासन बिजली पानी फिरीयोंने से लाड़ने स हमारे बच्चों के लिए पीजविए नौकरी चाहिए हमें बच्चे अटिगरियां ले लेकर बैठे में उनके पास रुजगार निहीं है नश्य पत्ते में जा रहे बच्ये विजच कोई तरीका है सरकार का क्या रुजगार नगरुण बनाने से क्या होता है reduced लोटि से वरता है ना सब्सक्राइब तो हम खुदी कर लें तो कोई सविदा नहीं है यहां पर सफाई के देंगे मैं दूर दूर तर कंगरेस का मैं नहीं नहीं है इन्होंने कुछ की आई नहीं तो हम इने चाहते ही नहीं है सबसे बड़ी बात है एजूकेशन बच्चों के लिए और रुजगार बस ये दो चीजे चाहिए हमें हमें नौकरी चाहिए अपने बच्चों के लिए बस हमारा टाइम कर गया अब हम अपने बच्चों के लिए मैं कुछ कहना चाहता हूं सर्ण बताइए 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 एंसीडी के अंदर आज कम से कम मेरा विचार से दस साल से दस क्या 15-20 साल होगे जब भी भरती होई तो कोंग्रेस के टैम में होई है इनके टैम में कोई भरती नहीं होई और एका किया आदमी से तिम तिम जगे का काम लिया जा रहा चार चार मिनने इन लोगों को तनखा नहीं मिलती सफाई करम चारियों इनके जीसे बूजे कैसे गुजरती है इन्होंने विज़े पी के लोगों ने वो हाल कर दिया इनको के महंगाई को कमर तो सब्सक्राइब दिया है आज 200 रुपे किलो तेल भिक्रा है सर्चों का चीनी का भाव देख लिए आटे का भाव देख लिए नवर मिर्ची हल्दी का भाव देख लिए गैस सलंडर जो साने 304 रुपे में कॉंग्रेस के टैम में मिलता था आज वह 1100 रुपे का सलंडर मिल सब्सक्राइब लिए इस देख के लिए सबने कुर्बानिया देहिं इस देख के लिए सबने खून भाया है जब जाकर के देश हमारा आजाद हुआ है इनके दिमाग में जो चलता है इंदू-मुसलिम इंदू-मुसलिम यह गलत सोच है इस सोच को इने इसी सोच से इनने खतम करा जाएगा पहले सर बीस साल पहले हम एक चार पाई बैटके एक साथ खाना खाते थे मुसलिम भाई हम से रक्षाम बंदवाते थे और आज का टेम आज का टेम देखो इंदू-मुसलिम सब एक है बर दिखाने का एक है कहना मैं ये चाहरी हूं कि जब से जब से ब्रश्चा चार होगा एक है मस्धित में वही उपर वाले की दूआ होती है मंदिर में भी वही पूजा होती है यह सब है ना मतलब यहां आके यह गलत किया जा रहा है सब एक है इस टाब मैं देखिए मैदम आप एक आम आदमी भीमार में यह सब भी पार्टी आ रही है जो अच्छा काम करने का सबसे में बच्चों के लिए नौकरी उनकी एजूकेशन स्कूल बना दिया पर हमां पढ़ाई नहीं है स्कूलों में आज भी टीचर सारे सरकारी सेलरी देने बैठे रहते हैं कोई बच्चों को कोई तरकीन हम टूशन लगा रहे हैं बच्चों का बार गरीब आदमी हम तूशन लगा लगा के पढ़ा रहे हैं अपने बच्चों को पैट्चा जोर से बोलो बदलाव जरूरी है बिलकुल जरूरी है जैसे कि जैसे कि जो काम करेगा उसको बोट मिलेगा यहां से कि एस्ट रही थों कुछी तो पूल जाते हैं हमें तो एम अज़्पों अपनी उम्र दर आजया में तने सरकार देखिए है कि सरकार पर लग effectivement मदगए समक्राइब लेह से अते एक तेंट शरकार हारी है । यहां तो सब सब्सक्राइब आते हैं कम उपढ़ा पड़ा के जाते लिगां पतर सब्सक्राइब उन्य खार सभर आते हैं तो पड़ा था कॉनल ला उन स्टहरो आप पड़ा होना निन क्या कमिया दिल्ली सरकार की स्कूल में इस टाइम पर कि हम जब पढ़ने जाते हैं सर्जी दस मिन्ट पहले बैटेगा फिर फंद्रा मिन बाद चीट करवागा बच्चों से फिर पांच उन पड़ागा पांच उने में क्या समाझ आगा फिर बच्चों को फेल करते हैं इस पर उस्कोल मैं आगजीन डिल्ली चाहुएं सब्सक्राइब जब संब बाद साइंस है हमारे सकुल में हापा भाई जब इस ट्रैंपर शर्जी इस ट्रेंप बैढ़ी दस दिन पहले सर्जों कर चा पढ़ाना चीए अब कितने दिन काम होता है राक्षनों को उन्स बात नहीं हमने नहीं करा पर यह समस्ट ने बच्चों को कम से 20-25 मिन तो पढ़ाने के लिए तो यह पढ़ा ही थोड़ना होती हमारी तो साल से खिलवाद नहीं पढ़ाई से बच्चों का सरकार कोई पता है आप ही पूछ रहे हमसे नुक्सान क्यों है हमारा बहुत नुक्सान है हमारे भाई नहीं पढ़ पा रहे हम नहीं पढ़ पा रहे तो क्या करें सर इसलिए नहीं मिल पा रही है क्या करें सर इसलिए नहीं मिल पा रही है क्या करें सर टीचर ही क्या करते हैं दो मिनिट बैठते हैं फिर इस्टाप रूम में बैठके बतानी चाहिए लगए लगए में मैं 15 साल से जत्षेदा जीत रहे मैंने टू मिलर पे आते हो देखा है और वो फोर्चुनर में आ रहा है हैं किसलिए फोर्चुनर कहा से आगे उसके पास 11 करोड की कोड़ी करीजिया कहां पर राजपुर रोड पर कहां से खरीदिए में पाट साल में 15 साल में पाथ पाच दो किया बदला चाहते हो सर ना चाहता हूं जीते हैं आजाद पाटी भी एक यहां पे सर खड़ी है हो जाएगा जाएगा जरूर कट बंदन हो जाएगा करोना काल में किसी ने पैसे ने दिये के दिवाल ने पांच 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 जार रुपे दो वार मेरे बापा को दिये राजेश कुमार वोट आलके हो भी सारी देख लो वोट डाला भी किसको आम आदमी को साब बता दूंगा देख लो बोलो कोई मार लो मारोगा तो मारेंगे वीजेपी वाले अधिकार है इन भाहि aujourd राइंगे वीजेपी वाले मारेंगे तो कर आदेब है समय लिए भाड कर ता पांसर पांसर रोपे अगर मैं बोल नहीं तो सामने कड़ी बोल रहा हैं तो उंक एलिए के मेरे साथ से जब सस्क्राइब मुलूरा एक को नी सेलेगा ऐसा सब को प्यार है जाब सकने करबसेन इससलिए इसके लो 75 mm簜 में सबस्टार हुआ कोई बतलाब नहीं हुआ इस बार कोने ना चेसे करो केदरिवाल कोछ जीतेगा वाही जीते गा ऐसा जिए जपर पदला केदरिवाल साथ क्यों सर क्यांकि जो मोदिसाओ वहे न है है जो बीजेपी वाले न हैं उन्होंने महगां इतनी अ इतनी बढ़ा दिया कि घुलीवाद नहीं थी और बहुता है जए उनके लिए चलता रहा तो बड़े आधमी है न डिलक थोड़ा खाने के लिए मंदर तो सारे हमारे गार के अंदर भी यह दिल के अंदर भी यह तो अधिक वह इस इस इलागे में सरकारी नोकरी की भरतियां बंद तीन तीन चार चार चेशे महीने जो में करमचारी इस इलागे में में करमचारी बहुत जादा है उनकी छेचे महीने इन्होंने तनुभवा बंद और उसके बाद जो बच्चे हैं यह नोजवान साथी हैं इनके रोजगार नहीं है आप इंसे पूछे इनसे पूछे यह यह युवा खड़े हैं यह महिलाएं खड करेंगे सर्वेकां जिन्दावाद मुद्दा जो है बेरोजगारी हैं में बरस्टा चार है हम बरस्टा चार को देखते हुए आप पार्टी और भाजपा के खिलाफ वोट करने वाले हैं इस वार तो का पदला आप चाहिए सर जो आपने बोला अब लबु भाई आप में ब परेशान है मेंगाई है मेंगाई है एंसेडी में बरस्टा चार है पांच साल पहले भाजपा का पार्शत जीता यहां पर लेंटर का रेड तया कर दिया गया कि एक लाग का लेंटर है जुग्गों जुग्यों का आलद आप देखलो अगर इनको रिपेर कराना ना तो इसक पैसा वसूल आगे यह ब्रस्टा चार एंसेडी में अफ्तार सिंगे होते हैं बाचपा के पार्शत के होते हैं यह हुआ उसके निचे हुआ मैं नहीं कहा था इन्हें से पूछलो यहां पर लोग खड़े हैं इनको बोलो आप तीनों एंसेडी के आप कुछ भी कर लो आपन परिवरतर देखेंगे के लिए जिनदा बात बाच पार ने और केजरीवालने तो दिल्ली है फालों वह आट सालों वहीं परणे कउंग्रेसी लेकिन ने और वही और यह सुन तो वही कॉंग्रेसी जिन परश्टाचारी कहते थे आज आज कंग्रेसी थे को केजरी वाल वोई आदमी है जो कंग्रेस को ब्रष्टाचारी कहता था कॉंग्रेस के लोगों को लेके कॉंग्रेस के लोगों को टिकर दे रहा है अप पार्टी में आप पार्टी में बिदायक है पार्शत आप पार्टी में इन्होंने कॉंग्रेस के लोगों को लाके दिया हमारा एक उमीदवार जो 40 सालों से महनत कर रहा है आम ने उनको टिकर दिया, पॉंग्रेस पार्टी ने उनको टिकर दिया मेघवाल इंदर मेघवाल को मूज रखने पे गोली मार दिया जाती है छो साल के बच्चे को मटका चूने से दलित के बच्चे को जान से मार दिया जाता है दिल्ली में केजने वाइल जी के सरकार है आग साल की बच्ची के साफ बर्दता करके रेप करके उसको जला दिया जाता है जो संसेकर रजास साहब के चीफ है उसके आज देख रहे हैं भी मार्मी के लोग कुलिस से पहले पॉस्त अपने बहुज़न समाज की लोगों की हक और अधिकार के वाज उठाने के लिए आज भी मार्मी के लोगों पर नाजाज मुकद में डाल देती है चाहिए कांग्रेस हो बीजेपी हो आमानी पाटी हो मैं बता देना चाहता हूँ भी मार्मी किस इलेक्शन के अंदर लड रही है और जो बरस्ता चार है आज निगम के अंदर पहले आपने देखा था कॉंग्रेस की सरकार भी थी हमाई लोगों को क्यों नहीं पक्ता किया गया क्यों नहीं उनके लाबांग दिये गए निगम के अवास है 40-40 साल से लोग रह रहे हैं क्यों नहीं उनको उनका मालिकाना हग दिया गया आमानी पार्टी के जुम्लेबाद जो केज़िवाल जी आये थे उन्होंने कहा था कि वह आप मेरी सरकार लाओ मैं आपको पक्ता करने का काम करूँगा आपके तमाम लाबांग दिलाने का काम करूँगा 57 सपाई करमचारी दिल्ली के अंदर मेरे वालमी के समाच के वो सहीद हुए आप देश और दिल्ली को सोच करने का काम मेरे वालमी के समाच के सपाई करमचारी करता है उनको समय पे बेतर नहीं है उनको उनके लाबांग नह लग जाती से थे क्या उनको उनका दर्द नहीं दिखा उन्होंने अपने मामला बनाया लेकिन इस वालमी की समाज समाज की बात कर रहे हूं आज पूरा बहुजन समाज है तो बाइन के लिए भी मारमी के लोग अपना उनका पसीना गिरता है ना खून बवाने का दम रखते हैं हम की कौम के हमारे भाई हैं सब यह लोग आज यह सरकारे बाबा साब ने कहा है पूरे बहुजर्जन समाज को हम जोडने काम कर रहे हैं आज 170 सीटों पर हम चुनाओं लड़ रहे हैं और वह सी साथ मिलके आज मैं पूछना चाहता हूं आपके चैनल के मार्देम से पहले आप यह तै करें कि दिल्ली और देश के बहुजर्जन समाज के लोग हिंदू हैं य हम अपने हख और अधिकार मांगने के लिए जाते तो आप हमें दलिद बना दिया जाते हो तो यह पहले तैय कर ले आप तो भी मारनी बिल्कु बरदास नहीं करेगी और स्चुनाव के अंदर हम मजबूत से लड़ रहे हैं और हमें प्यार मिल रहा है यह आप देख सकते जग हमारे नौजवान निगम में नोकरी पर लगता है और वह 45 साल का होके पक्ता होता है कितने साल की नोकरी करेगा सोचने मजबूर है वह उसके बच्चे जवान हो जाते हैं एक 8000-12000 के अंदर आप परिवार को पाल सकते हो जवाब दीजा मुझे कलोनी के अंदर मैंने अभी लोको से पूछा है वहारी से निकालकर फैक रही थी तो यह पे कोंघ्रेस ओंतर पार्टी के सरकार यौ अझा ओन जानते हो भाई बहली जनटा हमारी जूटे जूम्ले फैक के उनका वॉत लेथे लेकिन वोत लेने के बाद पासाढ़ा बनने के बाद, विधायक बनने के ब वह लोग हमारी गळियों में जाकना ही पसंद करते और आपके चनल से बात और बताना चाहता हूं। जीन लोगों को जो लोग हमारी गलियों में घुसनेशन को बदवु आती हो हमारे हाथ का पानी पीने भी उनको जो है शरम आती हो क्या वो संसदिया भी विद्धान सभाव के अंदर हमारी अवाज उठेने का काम करेंगे यह पूछना चाहता हूं मैं सबसे पहले नियाय चाह लेकिन समय पर बेतन क्यों नहीं है देखे पहले जूटे जुमने दिए कि 200 दूंगा चुनाव निगम का आने से पहले वो 200 वापिस ले ली जाती है फिर हमारे लोगों को वलेंटर बनाकर उनके घर घर भेजा जाता है कि आपको 200 फिरी चाहिए पहले तो आप केजरी वाज अब क्यों ऐसा नहीं हो रहा है आपने का में बंगला लूँगा गाड़ी महिता है बड़ी-बड़ी कोठीों में घुम रहें आपकी जो जेयन है जेल महिन लोगों कि यहां पर हमारा तिल्तिल हमाराशन समाज के लोग तिल्तिल मर रहे हमारी बहुसनल प्यादित को क Sugit देखिए पहले तो आप ये समझेए कि केजरीवाल सरकार जिस तरह से दिल्ली में शासन पर आई थी। एक आंदोलन हुआ था जिस आंदोलन के चलते केजरीवाल ने ये कहा था कि मैं एक ब्रश्टाचार के खिलाफ लड़ाई लड़ूँगा इंडिया अगेंस करप्शन की बात करूँगा लेकिन केजरीवाल सरकार के पास अपने कोई मुद्दे नहीं है उन्हें एक जूटे प पर हम धियान दें तो उनके पास बिजली, पानी, स्वास, शिक्षा और सडके हैं आप चारो तरफ देखें मौला क्लिनिक के इसाब देखें उन्होंने कोविट के टाइम पर एलान किया कि कोविट की वैक्सिन मौला क्लिनिक में लगेगी आपके पास शायद इस बात का चर संग है, दूसरी बात जो दिल्ली में जिस प्रकार सडको का हाल है, उन्होंने वो कहते हैं कि मैं दिल्ली को पैरिस बनाऊंगा, अरे पैरिस तो बहुत दूर की बात है, पहले तुम इन दिल्ली की जो जुगी जो अपनियों में जो आप सडको का हाल देखो, पानी का हाल द तो शराब की दुकाने खुल गए हर मौले में और जब शराब की दुकानों के खिलाब बात आई तो रात और रात शराब के ठेके बंद हो गए बड़ा अश्चरे की बात है जब चाओ खोल लो जब चाओ बंद कर लो और उसमें पिस कौन रहा है आम जंता जो मौलों में जो बच्चे खराब हो रहे हैं आपने देखा होगा फूटी का डबबा शराब का बनाता 10 रुपए का आदमी खड़े हो के उसको पी रहा है यानि आप क्या सिखाना चाहर हो आने या अगर केजरिवाल की सरकार आने वाली पीड़ी को इस प्रकार का मामला सिखाना जा रही है तो मैंने ही समझता कि जनता को केजरीवाल को सत्ता में लाने का कोई भी कदम उठाना चाहिए। दूसरी बात जहां तक BJP सरकार की बात है पांच साल से BJP का कांसलर जिस छेतन में आप खड़े हो अभी आपने खुदी कहा कि यहां कि नाली मोरी का खड़ंजो का मामला है तो पांच साल से वो जो हमारा BJP का कांसलर था उसने एक काम भी किया हो तो हमारे सामने पताएं उन्ह और ने कोई काम नहीं किया अजाज समाच पार्टी एक ऐसी पार्टी है जो बहुजन समाच को साथ लेकर चलती है बहुजन हिताय बहुजन सुखाय की बात करती है जो बहुजन कौन है बहुजन है सरदार क्रिश्चन मुस्लिम और इसाई और बाद यहां पर जो महौल है जूट का मैं पूछना चाहता हूँ आम आदनी पार्टी के सिप्पे सालारों से कि पिछले पांच सालों में जब से सत्ता मरें उन्होंने बताई यह कौनसे काम ऐसे करें जो आम जनता तक पहुचे हो सिवाए सिवाए एक ही चीज़ के जूटा वादा जूटा वादा और वही काम मोदी जी के सरकार करती है तो मैं इस वीडियो के मात्यम से तमाम दिनता को कहूँ एक नया आयाम लाओ, एक नई उर्जा लाओ, एक नई दिशा देखो और अजाज समाच पार्टी भीमा आर्मी के साथ जुड़े ताकि आपके आपके बच्चों का भविश्य बन सेगे। सच्चाई करेंगे, देखिए सच्चाई और जूट में बहुत फरक नहीं होता, केवल एक शब्द होता है, लेकिन सच्चाई का जो पैमाना है वो बहुत बड़ा होता है, और जूट का पैमाना बड़ा दिखता है, लेकिन होता नहीं है, क्योंकि वो सिर्फ शन भंगूर होत रहे गा जिस प्रकार हमारा एक मुव्मेंट है तो इस मुईनो हिताय क्रणे धाया कर अरे यह मिनूसिबल कॉर्परेशिंग ऑलेक्चिन लोग लेक्षान होता यह कॉणॉस्चेहएं का समढ़ान करने के लिए होता है इसमें कोई constitutional amendments का मामला नहीं होता more or less जो MCD के मुद्दे होते हैं वो नाली, खड़ंजा, सफाई ये बेजा मामले होते हैं और ये हमारे candidate साहब है अरुण जी ये बताएंगे आपको आगे की शाइब सभी साथियों को जैभी मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि आपने बार बार एकी आपका एकी मुद्दा एकी question है कि आप अगर MCD में आते हैं तो आप कैसे काम करेंगे तो मैं आपको उसका विस्तार से बताना चाहता हूँ कि हम क्या काम करेंगे और क्यों करेंगे और किसलिए करेंगे क्योंकि अभी तक जितने भी MCD के एलेक्शन होए है जितनी तीनों बड़ी पार्टिया जो है आम आदमी पार्टी कांग्रेस और वीजेपी जो दिल्ली के अंदर कावीज है तीनों पार्टिया आज की डेट में आपको ही पता होगा आपके चैनल के माद्यम से मैं यह भी बत चाहिते हैं उसके बाद में यह जो दो करोड़ की तीन करोड़ की टिकट खरीद के लिए क्या आदमी उस पर दो तीन करोड़ और खर्च करता है जीतने के लिए कि मेरा पैसा बर्वाद ना हो जाए अब जो आदमी 10 करोड़ रुपे एक इलेक्शन में लगाएगा जीत के आएगा तो वो क्या इन जोपडियों में आएगा क्या वो पहले भीया अपना पैसा बनाएगा पैसा बनाएगा और चंद्रसेगर भीया भीम आर्मी अजास समाज पार्टी ने ये अगास किया है कि हम टोटल अपने गरीब तपके के दलित लोगों को इस इलेक्शन में सब्सक्राइगा करेब कराएगा ऩरेगा दलित लोगों को उस संवाच का दर्द जानेगा इस दीज और बताना चाहता हूं मैं पनाकरी प्लोट जुझ होगा सब्सक्राइग चाहक फोड़े घर कियो नहीं होते हैं क्यों डेह美味 सब्सक्राइग की इन को मैं देखा हुआ कोठी एरिया में कोई दारू के ठेके या फिर कोड़ा घर है तो कॉंग्रेस की जमाने से ही चलता आ क्वाजबा की बता रहा हूं और आमानदी पार्टी की बता रहा हूं तो उन्होंने भी का अता तो जुग्णि तो वही की मई है नाली के समश्चा मही की मही है 20-20 साल से मजूटी ले के अंदर गटर भर जाते हैं हम मैंने बताया ने लाइप भी दिखायता मैंने आपको विराम देता है बहुत सारी बाते हैं कहने को तो इसी के साथ जय भी